कहा यह स्टार्ट करते हैं जैएइ में 9 अप्रेज, được 1 dus फटोड़ा ही जैसे पेटरं कें थे थोड़ा बहुत चेंचेंचे affected अब देखे यह कोशनरे कि स्टंडेर्ड कोशनरें जो आपने करा इसको मैं आपको हमेशा बोला है कि जब भी यह वाली form हो तो directly answer limit by 2 होता है but इसमें एक बहुत ही important बात है वो यह कि उपर sin cube x हो गया तो हम इसमें यह limit minus x वाली property लगा के जब add करेंगे देखिए steps कम से कम लिखने है इसमें property लगाएंगे अच्छा कोशिश करेंगा mentally करें तो जब आप यह property लगाएंगे तो sin बन जाएगा cos cube x नीचे sin x cos x ही रहेगा aq plus b cube से जब आप इसको open करेंगे तो a plus b से एक factor cancel sin square x cos square x 1 होगा मतलब आपको पहली step मैं पूरा बात में समझाता अब यह पहली step कायदे से लिखना चाहिए था 1-1 by 2 sin 2x dx यह step लिखनी थी और यह हुआ 2y equal to भूलेगा मत अब 2y equal to अब देखिए इसके integral लिख सकते है x minus 1 by 4 cos 2x और cos आया है तो प्लस जब भी सी आएगा तो minus 0 2 pi by 2 then 2y equal to pi by 2 plus यहां जब pi by 2 रखेंगे तो cos pi मिलेगा तो cos pi कितना minus 1 तो minus 1 by 4 अब 0 रखा तो यह 0 और यह फिर minus 1 by 4 यहानि practically देखें तो 2y equal to मिला pi by 2 minus of 1 by 2 divide कर दिया 2 का तो pi by 4 minus 1 by 4 is a final answer right यह actual step होना चाहिए मैं हमेशे आपसे बोलता हूं कि question solving techniques अगर strong है तो आप questions को बहुत अच्छे से handle कर सकते हैं इसमें आपने step जितनी save करेंगे उतना अच्छा है बाकि आपको मैं बता देता हूं step wise कि आपको यह question ऐसा दिया हुआ था 0 2 pi by 2 sin cube x upon sin x plus cos x dx जब आप इसमें property लगाएंगे तो देखें क्या होगा 0 2 pi by 2 limit minus x यह होगा cos cube x upon यह cos हो जाएगा फरक नहीं बढ़ता कुछ और यह sin हो जाएगा and then जब add करते हैं तो 2 i equal to 0 2 मैंने कई सारी steps आपको बता है कि कैसे save करना है plus cos cube x upon sin x plus cos x then इसके बाद eq plus b cube का जब formula use करेंगे तो आप लिखेंगे sin x plus cos x into sin square x plus cos square x minus sin x cos x अब देखिए यह हो गया cancel और यह हो गया 1 तो 1 minus sin x cos x then 2 का multiply 2 का divide तो यह sin 2 x तो आप देखिए मैंने पहले इस लिखी यह नहीं mental calculation करेंगे तो आपका time भी save होगा और आप more attempt करेंगे note कर लिजे question को yes next question देखिए देखिए next question क्या है cos square 10 plus cos square 50 minus cos 10 cos 50 देखिए यह 10 यह 10 or 50 है एक काम यह कर सकते हैं हम इसमें 2-3 formula अगर यूज करें तो अच्छा रहेगा ग्यान रखिएगा यह formula समझाने के लिखा है cos 2 theta by 2 और 2 cos a cos b is equal to try cos a plus b plus cos a minus b अगर मैं इस धंक से करूँ तो देखिए यह हो जाएगा 1 plus cos 20 by 2 1 plus cos 100 by 2 minus अगर इसमें formula यूज कर दो तो 1 by 2 गोली कितना हो जाएगा cos a plus b plus cos a minus b right अब ध्यान दीजेगा यह 1 plus 1 2 हुआ और 2 by 2 तो 1 plus अगर मैं इन दोनों में cd formula यूज करूँ तो 2 cos c plus d by 2 तो 2 भी cancel तो cos c plus d by 2 यानि cos 60 into cos c minus d by 2 यानि cos 40 right minus 1 by 2 cos 60 plus sorry minus 1 by 2 cos 40 अब देखे ध्यान दीजे cos 60 की value 1 by 2 यह से cancel अब यह हो गया question solve 1 minus 1 by 4 then 3 by 4 is a right answer यानि देखिए question कितना अच्छा है अगर आप इस बस थोड़ा सा save करने की कोशिए इतनी step save करेंगे उतना अच्छा है अब मैंने यहाँ पर क्या किया कि 2 by 2 plus cos 20 plus cos 100 upon 2 है यहाँ पर cd formula apply किया यहाँ पर 2 का multiply directly करते हुए लिखा और formula apply किया जितना आप step save करेंगे उतना आपके लिए समझ लिए time बढ़ने का chance बढ़ेगा नोट कर लिए question yes next question देखते देखेंगे next question क्या है sec 2 by 3 x cos x 4 यह इस तक का एक type है आपको याद होगा यह मैंने आपको बताया हुआ साइन पावर m x into cos power n x if m plus n even negative integer then put 10 x equal to or cot x equal to t अब यह देखते हैं हम सबसे पहले तो इससे आप ऐसा बना लीजिए यह हो गया cos x की power 2 by 3 into sin x की power 4 by 3 right अब इससे आप 10 की तम में यह बना सकते हैं और cot की तम में यह बना सकते हैं मतला आपके उपर depend करता है suppose आप इसमें divide कर दें यहाँ पर power इसकी बढ़ी है तो ठीक है आपने इसमें divide किया इसको बना लें cos x की power 4 by 3 का divide cos x की power 4 by 3 का multiply right यह हो जाएगा कितना यह power add हो जाएगी पर जाएगा तो यह हो जाएगा sec square x upon 10 x की power 4 by 3 dx right sec square x upon 10 x की power 4 by 3 अब देखिए 10 x की power 10 x की power 10 x की power 10 x को आप माल लेजिए t तो इसका differentiation हो गया sec square x dx equal to dt अब अगर यहाँ देखें तो dt upon t की power 4 by 3 या ऐसा भी बोल सकते हैं t power minus 4 by 3 dt इसका integration करना है यानि t power plus 1 तो minus 1 by 3 upon minus 1 by 3 यानि minus 3 into minus 3 into कितना जाएगा यह जाएगा 10 x की power minus 1 by 3 ऐसा भी बोल सकते हैं अच्छा एक बात अब इसको one upon करके भी लिख सकते हैं तो आप ऐसा भी लिख सकते हैं minus of 3 cot x का power क्योंकि upon में चला जाएगा ऐसा लिखेंगे आप देखे 10 x की power minus 1 by 3 इसको ऐसा भी लिख सकते है one upon 10 x की power 1 by 3 यानि आप ऐसा बोल सकते है one upon cot x की power मतलब overall उपर देखें तो ऐसा लिख लो इसको तो आप इसको ऐसा लिख सकते थे directly minus of 3 times of cot x की power 1 by 3 यानि ये एक चेंज ये टेंडर टाइप था इसमें हमेशा इन दोनों का सम अगर even negative integer हो तो 10 x को आप पूट कर दो तो आपका direct हो जाए तो 10 बनाने के लिए जितना sign का power है उतना ही cost का multiply डिवाइट करें ये हमेशा sec के term में उपर चला जाएगा 10 x को टी माल लिजे questions फाल हो जाएगा right note कर लिजे questions कल शार जाएगाग आपकाः vetो